डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 4 April 2023 मंगलवार यानी कि ट्यूसडे के दैनिक Rashifal के बारे में। सामान्य विश्लेषण होता है आपकी गाइडेंस के लिए यह Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर संक्षिप्त से नजर डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिख के जाइएगा। पंचांग इस तरह से है: तिथि त्रयोदशी, नक्षत्र पूर्व फाल्गुनी, योग वृद्धि, कर्ण तैतिला, वार मंगलवार और शुक्ल पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज सिक्स नाइन ए एम पे उदय होके अस्त होंगे six forty one P M पर। चंद्रमा सिंह में रहेंगे, नक्षत्र पूर्व फाल्गुनी। सूर्य महाराज मीन में रहेंगे, नक्षत्र रेवती। विशेष मुहूर्त ब्रह्म मुहूर्त फोर थर्टी सेवन ए एम से five twenty three A M, Abhijit मुहूर्त ट्वेल्व पी एम से ट्वेल्व फिफ्टी पी एम और अमृत काल थ्री थर्टी नाइन ए एम से फाइव ट्वेंटी टू ए एम। अशुभ मुहूर्त राहु काल थ्री थर्टी थ्री पी एम से फाइव सेवन पी एम और गुलिक काल ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव पी एम से वन फिफ्टी नाइन पी एम। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार हनुमान चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष, कुछ कार्य अगर टाल रहे हैं, कुछ कार्य आप अपनी तरफ से डिले कर रहे हैं तो उनको और डिले मत कीजिए। आज का दिन उनको पूर्ण करने के लिए कीजिए, अदरवाइज वो कार्य बहुत लंबे समय तक अटक जाएंगे। कंटेंटमेंट की भावना रखिए अपने जीवन में, ये भी चाहिए वो भी चाहिए, ये नहीं है वो नहीं है, ये भावना थोड़ी बढ़ रही है और इसके कारण जो आपके पास है उसकी वैल्यू नहीं कर रहे। दिन ठीक ठाक है आज का, लेकिन इन सब चीज़ों पर विचार कीजिएगा, अपने कार्य पूर्ण कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है। रात के समय सोचना बहुत अधिक हो जाएगा, यानी कि ओवर थिंकिंग बहुत दिखेगी, तो उस पर थोड़ा कंट्रोल कीजिएगा क्योंकि वो आपको एक गलत ही डायरेक्शन में लेकर जाएगी और शायद नींद भी आपको ढंग से ना आए। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा है, कार्य पूर्ण होंगे, शुभ दिन दिख रहा है। बिजनेस बिजनेस के लिए भी आज का दिन अच्छा ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। आ, अगर कुछ नया करना चाहते थे अपने बिजनेस में तो उसके लिए आज का दिन अच्छा है। लव लाइफ के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा कि अपने रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने का प्रयास कीजिए। अलग जब समय थोड़ा सा निकल जाता है तो आपका रिलेशनशिप अगले स्टेज पर जाना चाहिए। अभी लग रहा है कि कहीं ना कहीं वहीं पे अटका हुआ है जहाँ से स्टार्ट हुआ था। वैवाहिक जीवन ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। हाँ, अपनी तरफ से एक्सपेक्टेशंस अगर आपके बढ़ते हैं तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस मत रखिएगा। स्टूडेंट, इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी, आज कोई एग्जाम आदि है तो अच्छा करेंगे उसमें। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर्स और रक्त विकार, सर्वाष्टक आपका दसवां स्थान बली है तो ठीक है, दिन ठीक जाएगा, ऑर्गेनाइज रहेंगे तो और अच्छा जाएगा। उपाय यह है कि बजरंग बली को दो घी के दिए अर्पण करके एक बार उनकी आरती करनी है। शुभ अंक है चार, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है पचासी प्रतिशत। टॉरस वृषभ, दिन बहुत अच्छा है, लेकिन आज के दिन को थोड़ा एंजॉय भी कीजिएगा। जीवन में ऐसा लग रहा है कि बहुत बोरिंगनेस आ गई है, तो कभी-कभी रोज़मर्रा की चीज़ों से हटकर कुछ एंटरटेनमेंट की चीज़ें भी करनी चाहिए। कोई मूवी देख लीजिए, कुछ अलग कीजिए, बाहर डिनर पे चले जाइए, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि ये जो बोरिंगनेस का फैक्टर है वो बहुत ज़्यादा आ रहा है और आपको इसके बारे में थोड़ा आइडिया भी नहीं है। मेंटल फटीग थोड़ी ज़्यादा हो रही है, तो इसलिए थोड़ा सा आज कुछ अलग कीजिएगा। दिन अच्छा है, कई कार्य पूर्ण हो सकते हैं, लेकिन रिलैक्स रहिएगा। आज ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हुई तो बहुत सारी चीज़ें बिगड़ भी सकती हैं। इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है, थोड़ा पॉजिटिव रहिए। फ्यूचर के बारे में थोड़ा सा नेगेटिव हो रहे हैं आजकल, थोड़ा सा पॉजिटिवनेस अपने विचारों में अवश्य लाइए। करियर के हिसाब से अगर आप हेल्थ इंडस्ट्री में हैं, दिन अच्छा जाएगा। वैसे भी दिन ठीक ही है। बिजनेस, गुस्सा, थोड़ा गुस्सा दिख रहा है बिजनेस में, तो इससे थोड़ा बचना पड़ेगा क्योंकि आपका ही नुकसान करा के जाएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, दिन तो ठीक है, लेकिन ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस मत रखिएगा अपने पार्टनर से और चीज़ों को सरल रखिएगा। वैवाहिक जीवन ओवर थिंकिंग बहुत तंग करेगी, कोशिश कीजिएगा कि चीज़ों को बहुत सरल रखें। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, शुभ दिन है। आ, कुछ कार्य आपके अटक रहे थे पूर्ण हो सकते हैं। सेहत के हिसाब से लोअर बैक में दर्द रहेगी, लोअर बॉडी में प्रॉब्लम रहेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान बली है, तो ओवरऑल दिन अच्छा ही जाएगा। उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करके बजरंग बली को लड्डुओं का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है पचासी प्रतिशत। जेमिनाई मिथुन, दिन ठीक है, लेकिन ज़्यादा किसी पर डिपेंडेंसी मत रखिएगा, ज़्यादा किसी पर डिपेंडेंट मत होइएगा किसी भी तरह से, इमोशनल हो किसी और तरह से हो, क्योंकि वहाँ पे आपके कार्य अटक जाएंगे। और आज किसी पे भरोसा भी ज़्यादा मत कीजिएगा। अपने इमोशंस पर थोड़ा कंट्रोल करना है। माइंड बहुत जगहों पर भागेगा आज, ये भी करना है, वो भी करना है, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, इसलिए एक एकाग्रता के साथ आगे बढ़िएगा। अदरवाइज आज का दिन मानसिक तौर पर बहुत आपका परेशानी आपको दे सकता है। इन्वेस्टमेंट नहीं करनी आज। ऐसा लग रहा है कि कई चीज़ों को आप छोड़ते जा रहे हैं, अवॉइड करते जा रहे हैं, इग्नोर करते जा रहे हैं, छोटी छोटी चीज़ें, और ये सारी छोटी छोटी चीज़ें आगे चलकर आप पर बहुत भारी पड़ेंगी। तो अपने कार्यों को टालना बंद कीजिए। जहाँ तक करियर की बात है, अगर चेंज के लिए देख रहे थे, जॉब चेंज के बारे में सोच रहे थे, दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से भी दिन ठीक है, लेकिन अपने दुश्मनों से थोड़ा बच के रहें, अपने कॉम्पिटिटर से थोड़ा बच के रहें। लव लाइफ, कहीं ना कहीं आपकी इंडिविजुअलिटी खो चुकी है। रिलेशनशिप में रहकर आप इतना समर्पित हो गए हैं कि अपने आप को भूल चुके हैं। सब कुछ आपका जो लाइफ की चीज़ें चल रही हैं वो आपके पार्टनर के इर्द गिर्द ही चल रही हैं, और अगर ये हो रहा है तो आगे चलकर आपके लिए ही प्रॉब्लम होगी। कभी भी इतना समर्पित नहीं होना चाहिए कि आप अपनी इंडिविजुअलिटी ही भूल जाएं रिलेशनशिप में। वैवाहिक जीवन, बहुत चेंजेस आ रहे हैं आपके अंदर भी और आपके लाइफ पार्टनर के अंदर भी, और प्रॉब्लम यह है दोनों ही उसको हैंडल नहीं कर पा रहे। स्टूडेंट्स के हिसाब से दिन ठीक है, आ, कुछ एग्जाम आदि है तो अच्छा करेंगे, अच्छा दिन है स्टूडेंट्स के लिए। स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली कहूँगा बाहर का खाना मत खाइएगा, थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। जहाँ तक सेहत की बात है, नसों की प्रॉब्लम तंग करेगी, जोड़ों के दर्द तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका अष्टम भाव बली है तो थोड़ा तो निश्चितता ये दिन लेकर आएगा ही आपके लिए। आपके लिए उपाय ये है कि आपको हनुमान जी की एक बार आरती करनी है कपूर के साथ। शुभ अंक है नौ, कलर है ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत पैंसठ प्रतिशत। कर्क, थोड़ा अध्यात्म की साइड जाइए। ऐसा लग रहा है कि जीवन की जितनी बाधाएं हैं, जितनी कन्फ्यूजन्स हैं, वो कम तभी होंगी जब थोड़ा सा आध्यात्मिक नेचर आपका बढ़ेगा। मैं कई बार बता चुका हूँ पहले भी, जो बड़ी वीडियोस होती हैं कि कर्क के लिए जो भाग्य स्थान है वो धर्म का है, यानी कि बृहस्पति के अंडर आता है। थोड़ा सा अगर आप धार्मिक रहेंगे तो चीज़ें आपके लिए और अच्छी होंगी। तो थोड़ा सा धर्म के प्रति जाइए, थोड़ी आस्था रखिए, थोड़ा विश्वास रखिए और उसके बाद अध्यात्म के साइड जाएंगे, आप देखेंगे आने वाले दिनों में कई चीज़ें आपके लिए सकारात्मक होंगी। अपने ऊपर थोड़ा सा बिलीफ जा रहा है और ये होता है जब कुछ नेगेटिव ज़्यादा चलता है तो हम अपने आप को ही क्वेश्चन करना शुरू कर देते हैं और आपके साथ भी वैसा ही चल रहा है। कोई बात नहीं, अच्छा टाइम बुरा टाइम ये तो जीवन का एक हिस्सा होता है। अपने आप को कभी भी क्वेश्चन मत कीजिएगा क्योंकि अदरवाइज प्रॉब्लम होगी। अपने ऊपर विश्वास बना के रखिए। बहुत सारी चीज़ें हैंडल कर रहे हैं, मल्टीटास्किंग कर रहे हैं, ठीक है, करनी पड़ती है कभी कभी, लेकिन उसके कारण भी कई कार्यों में आपकी पूर्णता नहीं आ रही। तो एकाग्रता के साथ कार्य करने की कोशिश कीजिए और आध्यात्मिक नेचर अपना थोड़ा बढ़ाइए। इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है। आज रिलैक्स अपने आप को रखिएगा मानसिक तौर से। करियर के हिसाब से दिन अच्छा है, बहुत कुछ करना चाह रहे हैं लेकिन फेवरेबल सिचुएशन नहीं प्राप्त हो रही, इसके कारण थोड़ा फ्रस्ट्रेशन रहेगा आज भी। बिजनेस सरल रखिएगा दिन को, कुछ नया नहीं करना, कुछ ज़्यादा एडवेंचरस किया तो लॉसेस होंगे। लव लाइफ, ओवर थिंकिंग दोनों ही साइड से जा रही है, बढ़ रही है, आपकी साइड से थोड़ी ज़्यादा हो रही है। आप बहुत आगे की सोच रहे हैं, शायद आपके पार्टनर उतने आगे की नहीं सोच रहे, या उल्टा भी हो सकता है, दोनों सेम पेज पे नहीं है, इसके कारण प्रॉब्लम बढ़ेगी। वैवाहिक जीवन तो ठीक है आज का, कोई भी बड़ा निर्णय लेना हो अपने लाइफ पार्टनर से पूछ के ही लीजिएगा। अकेले आज कोई निर्णय लिया प्रॉब्लम होगी। स्टूडेंट्स, कमिटमेंट कम दिख रही है स्टडीज़ के प्रति और ये आगे चलकर नुकसान देगा। कमिटमेंट बढ़ाइए। सेहत के हिसाब से स्किन डिसऑर्डर्स और नसों की प्रॉब्लम और आ, कोई इन्फेक्शन भी तंग कर सकता है। आपके लिए उपाय ये है कि आपको हनुमान चालीसा, बजरंग बाण एक एक बार पाठ करके बजरंग बली को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। लियो सिंह, दिन की शुरुआत थोड़ी नेगेटिव हो सकती है क्योंकि ऐसा लग रहा है कि फ्रस्ट्रेशन थोड़ी चल रही है, कुछ कार्य अटक रहे हैं, कुछ कार्य आपकी अपनी गलती से खराब हो रहे हैं। ये सारी चीज़ें मिलकर सुबह सुबह आपको थोड़ा सा नेगेटिव फील करवाएगी। और ऐसा भी हो सकता है कि किसी ने आपको रिसेंटली धोखा भी दिया हो और आज भी संभावना बन रही है कि कोई धोखा प्राप्त हो सकता है, तो आज भरोसा तो किसी पे मत कीजिएगा अपने आप को छोड़कर। और कोशिश कीजिए कि किसी किसी और व्यक्ति के ऊपर आपका डिपेंडेंसी ना हो किसी भी तौर से। कहीं ऐसा लग रहा है कि आपकी खुशियाँ, आपके गम, आपके सारे इमोशंस किसी पर्टिकुलर व्यक्ति या कुछ व्यक्तियों के इर्द गिर्द घूम रहे हैं और यदि ऐसा लंबे टाइम तक होता है तो व्यक्ति बहुत परेशान होता है। तो अपनी डिपेंडेंसी इमोशनल लेवल पर कम कीजिए और अपने ऊपर सिर्फ विश्वास कीजिए, तभी आगे बढ़ पाएंगे। आज का दिन थोड़ा सा नेगेटिव नहीं कहूँगा लेकिन सेंसिटिव बहुत रहेगा। कोई बड़ा निर्णय लेने से बिल्कुल बचिएगा, इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा।
सेहत का ध्यान रखिएगा, शाम के समय बाहर का खाना बिल्कुल अवॉइड कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, ऑफिस पॉलिटिक्स शायद हो भी रही है ऑलरेडी और आज भी वो तंग करेगी। इससे कैसे निकलना है ये आपको सोचना पड़ेगा, अदरवाइज आगे चलकर प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी ही। बिजनेस के हिसाब से शॉर्टकट्स मत लीजिएगा, कोई कार्य आया है उसको उस उतना ही टाइम दीजिएगा जितना वो डिजर्व करता है। लव लाइफ के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा कि शालीनता के साथ अपने पार्टनर से बात कीजिएगा। कभी-कभी ऐसा कुछ बोल देते हैं जो बहुत रूड लगता है और आगे चलकर रिलेशनशिप में प्रॉब्लम देगा। वैवाहिक जीवन आज का ठीक दिख रहा है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं दिख रही। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा होपफुल रहिए। ऐसा लगता है कि कुछ भी नेगेटिव होता है तो अपने पूरे जीवन को आप एक बोझ की तरह लेना शुरू कर देते हैं। कभी भी जीवन में होप नहीं जानी चाहिए। अगर होप चलेगी तो जीवन जीने का कोई मतलब नहीं बचता। तो हमेशा होपफुल रहिए और इस चीज़ पर काम कीजिए। सेहत के हिसाब से एसिडिटी सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान बली है। फ्रस्ट्रेशन थोड़ा अवश्य रहेगा, गुस्सा भी थोड़ा बढ़ेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम वायुपुत्राय नमः मंत्र का 27 बार जाप करके बजरंग बली को किसी भी फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत साठ प्रतिशत। शुभतापूर्ण दिन दिख रहा है, भाग्य का साथ मिलेगा, कार्य अपनी बुद्धिमत्ता से पूरे होंगे और ऐसा लग रहा है कोई बहुत इंपॉर्टेंट कार्य आज हो सकता है आपके हाथों। कॉन्शियस लेवल अच्छा रहेगा, समझदारी अच्छी रहेगी, चीज़ों को समझने की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी, इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है। कोई कानूनी कार्य अटक रहा था वो भी पूर्ण हो सकता है। करियर के हिसाब से दिन अच्छा है, अगर आप एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में हैं तो दिन और अच्छा जाएगा। बिजनेस, अपने बिजनेस के नाम पर काम कीजिए, गुडविल पर काम कीजिए। वो कहीं ना कहीं या तो आ, सही डायरेक्शन में नहीं जा रही चीज़ें, या फिर आप उन उस चीज़ पर काम नहीं कर रहे। बिजनेस में गुडविल बहुत इंपॉर्टेंट होती है, उस पर काम कीजिए। लव लाइफ, लव लाइफ ठीक है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं दिख रही, स्टेबल दिन जाएगा। वैवाहिक जीवन, अगर प्रॉब्लम चल रही थी तो आज उनको ठीक करने का समय है। स्टूडेंट्स, बहुत शुभ समय है, आज भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। कोई इंपॉर्टेंट कार्य है आपका, अच्छा करेंगे। सेहत के हिसाब से इन्फेक्शंस और आ, सर से संबंधित प्रॉब्लम, सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है तो ठीक है, ओवरऑल दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान जी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाकर एक बार उनकी आरती करनी है कपूर के साथ। शुभ अंक आपका सात, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। लिब्रा, दिन अच्छा है आज का दिन, बुरा नहीं है। बस एक चीज़ कहूँगा, गुस्से पे कंट्रोल कीजिएगा। आज दिन का जो मध्य भाग से पहले का समय है, गुस्सा बहुत रहेगा। लॉन्ग टर्म चीज़ों पर भी विचार कीजिए, आइडियाज़ आएंगे, कैसे प्लानिंग करनी है, इन सब चीज़ों को दीजिएगा। आज के दिन में थोड़ा समय दीजिएगा। आज किसी से भी कन्फ्रंटेशन, कॉन्फ्लिक्ट्स, बहस, इन सब चीज़ों को पूरा अवॉइड कीजिएगा, क्योंकि एक बार आज बहस शुरू हुई तो वो बहुत लंबे स्तर तक जाएगी और ऐसी चीज़ें बोली जाएंगी उसमें जो आगे चलकर आपको ही थोड़ा पीड़ा देगी। हम जब गुस्से में होते हैं कुछ भी बोल देते हैं, फिर बाद में खुद ही सोचते हैं हमने क्या क्या कह दिया, क्योंकि जब गुस्सा आता है तो सबसे पहला जो हमारी बुद्धिमत्ता होती है उसी पर पर्दा डलता है। तो गुस्से पर आज कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, कर सकते हैं।
अपने जीवन में जो इमोशंस है उस पर ध्यान दीजिए। इमोशंस, जो इमोशनल हेल्थ होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, कहीं ना कहीं आप उसको इग्नोर कर रहे हैं। करियर के हिसाब से दिन अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। कॉर्पोरेट सेक्टर में है दिन और अच्छा जाएगा। बिजनेस, बिजनेस में भी दिन अच्छा है, लेकिन जल्दबाजी से बचना है। लव लाइफ के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा एक्सप्रेसिव रहिए अपने पार्टनर के प्रति। वैवाहिक जीवन अच्छा है, बहुत अच्छा दिख रहा है। इमोशंस को समझ पाएंगे अपने लाइफ पार्टनर के और उनसे भी आपको सपोर्ट मिलेगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, यात्रा के आपके लिए योग अचानक से बन सकते हैं। सेहत के हिसाब से आपके पेट की रोग, पेट के रोग तंग कर सकते हैं और हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है, तो इमोशनल हेल्थ की मैंने जो बात करी उस पर ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय ये है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करके बजरंग बली को घर में बने किसी भी मिठाई का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। स्कॉर्पियो वृश्चिक, थोड़ा ईगो बढ़ रहा है, इस पर काम कीजिएगा। कभी कभी अहम बढ़ जाता है, कुछ सक्सेस मिलती है, अचानक से कुछ अच्छा होता है तो अहम बढ़ जाता है और वैसा ही आपके साथ दिख रहा है। हम्बल रहिए, बड़ों से बात बातचीत कीजिए, कोई प्रॉब्लम आ रही है उसका सॉल्यूशन भी वहीं पे मिल सकता है। जीवन के हर एंगल को देखना शुरू कर दीजिए, ना केवल पैसे को, ना केवल करियर को, बाकी चीज़ें भी होती है। सेहत होता है, भाई बहन होते हैं, कज़न्स होते हैं, दोस्त होते हैं, इन सब चीज़ों पर भी काम कीजिए, इन सबको भी वक्त दीजिए। इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है, अगर किसी के थ्रू करते हैं इन्वेस्टमेंट तो अच्छा रहेगा। कोई कानूनी कार्य अटक रहा था पूरा होगा। करियर में दिन अच्छा है, अगर वाणी से संबंधित कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। बिजनेस, बिजनेस में कुछ रिस्क मत लीजिएगा, आज कुछ अलग मत कीजिएगा। लव लाइफ बहुत अच्छा दिन दिख रहा है, अगर प्रॉब्लम चल रही थी सॉल्व हो सकती है। वैवाहिक जीवन यहाँ पे भी ऐसा ही दिख रहा है, अगर कुछ उलझने आ रही थी तो सुलझ सकती हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, भाग्य का बहुत साथ मिलेगा, अच्छा दिन है। सेहत, नसों की प्रॉब्लम और लिवर की कोई प्रॉब्लम है तो दिक्कत बढ़ेगी। सेहत का सर्वाष्टक के हिसाब से आपका तीसरा भाव अत्यंत बड़ी है, तो एक ऊर्जा रहेगी सकारात्मक, उसका उपयोग कीजिएगा। उपाय आपके लिए यह है कि आपको बजरंग बाण का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। धनु सेजिटेरियस, दिन अच्छा है, धन के हिसाब से अच्छा है, इंट्यूशन अच्छी रहेगी। शॉर्टकट्स लेना बंद कर दीजिए, वो आगे चलकर बहुत भारी पड़ेंगे। कोई कानूनी कार्य अटक रहा था पूर्ण हो सकता है और दिन में बहुत अथॉरिटी रहेगी पूरे जीवन में। अच्छा दिन है आज का। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है कर सकते हैं। कुछ कार्य अटक रहे थे या किसी से कुछ मतभेद हो गए थे, उन चीज़ों को भी सॉल्व करने के लिए आज का दिन अच्छा है। जहाँ तक करियर की बात है, फाइनेंस इंडस्ट्री से है, अच्छा दिन जाएगा। एक बैलेंस दिन दिख रहा है कार्य क्षेत्र में। बिजनेस कम्युनिकेशन पर ध्यान दीजिए, अपने बिजनेस की कम्युनिकेशन पर। बिजनेस का कम्युनिकेशन मतलब आप क्या सेल कर रहे हैं, आपके प्रोडक्ट्स क्या हैं, आपके सर्विसेज क्या हैं, क्या वो चीज़ें कस्टमर्स तक पहुंच रही हैं, उस पर काम कीजिए। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, बातचीत थोड़ा अच्छी, अच्छे स्तर पर कीजिएगा और शालीनता के साथ कीजिएगा, क्योंकि आज अचानक से कोई ट्रिगर पॉइंट हिट हो जाएगा और उसके बाद बहस हो सकती है। वैवाहिक जीवन आज का अच्छा दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, थोड़ा डिप्लोमेटिक रहेगा लेकिन यहाँ पे भी। स्टूडेंट्स, बहुत शुभ दिन दिख रहा है। अगर एग्जाम आदि है तो अच्छा करेंगे ही, और कुछ सीखने के लिए भी आज का दिन अच्छा है। जहाँ तक सेहत की बात है, गले के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका धनस्थान बली है तो धन के हिसाब से तो दिन अच्छा ही है। उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करके बजरंग बली को मिठाई का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका छः, कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। कैप्रिकॉन मकर, पेशेंस दिखाने का दिन है। दिन अच्छा है लेकिन पेशेंस के साथ आगे बढ़िएगा। कुछ लोग आपके धैर्य को टेस्ट करेंगे, आपसे कुछ ऐसा बोल देंगे, आपके लिए कुछ ऐसा कर देंगे, आपके सामने कुछ ऐसा कर देंगे जो आपको प्रवोक करेगा। लेकिन आपको आज शालीनता और सौम्यता पूरे दिन में बनाकर रखनी है। रिएक्टिव मत रहिएगा। एकदम आपने किसी चीज़ पे रिएक्ट कर दिया तो आपके लिए ही प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। कुछ चेंजेस भी आएंगे, अच्छे चेंजेस, तो दिन अच्छा है, लेकिन इस चीज़ का बहुत ध्यान दीजिएगा। समझिएगा कि आपके आसपास के लोग आपसे क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं। कुछ ऐसे व्यक्ति हैं इस समय आपके आसपास जो केवल मतलब के लिए आपके साथ हैं, और इन लोगों को समझिए और इनसे दूर होने का प्रयास कीजिए। इन्वेस्टमेंट के हिसाब से आ, कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट के लिए ठीक ठाक दिन है। एंग्जाइटी थोड़ी शाम के समय ज़्यादा रहेगी। करियर के हिसाब से दिन अच्छा है। जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे थे तो चीज़ें आगे बढ़ेंगी। बिजनेस बहुत अच्छा दिन है, क्लैरिटी आएगी, थॉट्स अच्छे आएंगे, शुभ दिन है बिजनेस में। लव लाइफ, कमिटमेंट कम हो रही है, इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं, लेकिन ध्यान दीजिए। वैवाहिक जीवन, कुछ चीज़ें डिले हो रही हैं और वो दोनों को ही परेशान करेंगी। दिन ठीक है, लेकिन बातचीत कर कर जो फ्रस्ट्रेशन उत्पन्न हो रही है उसको ठीक करने का कोशिश कीजिएगा। स्टूडेंट्स, भाग्यशाली दिन है, लेकिन थोड़ा सा अपने स्टडीज़ के प्रति कमिटमेंट बढ़ाना पड़ेगा। आप समय कम दे रहे हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, आंखों की प्रॉब्लम और कोई हार्मोनल प्रॉब्लम ऑलरेडी है तो दिक्कत देगी। सर्वाष्टक में आपका प्रथम स्थानीय बलि है तो दिन तो अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम हनुमते नमः मंत्र का 27 बार जाप करके बजरंग बली को किसी भी फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। कुंभ एक्वेरियस, अपनी सेहत पर ध्यान दीजिएगा और मानसिक और शारीरिक दोनों ही, क्योंकि दोनों को ही थोड़ा नज़रअंदाज कर रहे हैं। काफ़ी क्रिएटिव अवश्य रहेंगे आज, आइडियाज़ अच्छे आएंगे, लेकिन सेहत पर पूरे दिन ध्यान बनाकर रखना है। ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं अपनी इंडिविजुअलिटी खोते जा रहे हैं, अपनी जो ओरिजिनलिटी होती है वो खोते जा रहे हैं। लोगों के इन्फ्लुएंस में इतना है या लोग इतना प्रभावित आपको कर रहे हैं या कुछ लोग आपको डोमिनेट करने का भी प्रयास कर रहे हैं। इस चीज़ से निकलने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अगर ये चलता रहा तो कहीं कहीं ना कहीं आप अपना नेचर ही खो देंगे। आज ओवर थिंकिंग से थोड़ा बचिएगा, इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है। अपने जीवन को कंपेयर मत कीजिएगा। अगर कंपैरिजन आज स्टार्ट कर दिए तो प्रॉब्लम बढ़ेगी। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, बल्कि चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। अगर कम्युनिकेशन बेस्ड कुछ कार्य है और अच्छा रहेगा। बिजनेस के लिए भी दिन अच्छा है, एक लीडर बन के उभरने का मौका मिल सकता है। लव लाइफ, दिन ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, लेकिन बस एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सेंसिबल रहिए। कुछ आजकल ऐसी चीज़ें बोल जाते हैं, भले ही मजाक मजाक में हो, जिसका प्रभाव थोड़ा सा बुरा पड़ रहा है और वो चीज़ें एक्यूमुलेट हो रही हैं और आगे चलकर प्रॉब्लम देगी। वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं है आज, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, कंपेटेबिलिटी बिल्कुल मैच नहीं कर रही आज, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, इच्छाएं बहुत जागृत हो रही हैं, इसके कारण गलती कर सकते हैं कुछ। सेहत के हिसाब से नसों की प्रॉब्लम और लोअर बॉडी में टांगों आदि में कुछ दर्द हो सकता है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका बारहवां स्थान बली है, खर्चे थोड़े बढ़ेंगे। उपाय यह है कि आपको ओम वायु पुत्राय नमः मंत्र का 27 बार जाप करके बजरंग बली को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका 7, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है 70%। पाइसिस मीन, दिन ठीक है, दिन अच्छा है, लेकिन थोड़ा अपने जीवन में ठहराव लाइए। ये भी करना है, वो भी करना है, ये कार्य भी शुरू करना है, वो कार्य भी शुरू करना है, ठीक है, उनके लिए समय अच्छा है, लेकिन क्या आपका बॉडी और आपका माइंड साथ दे रहा है? इस चीज़ पर विचार कीजिए। अपनी बॉडी और अपने माइंड, इन दोनों की ही सेहत पर थोड़ा ध्यान दीजिए। आज रिलैक्स रहिएगा, जितना रिलैक्सेशन अपने जीवन में आज रख सकते हैं उतना रखिएगा। ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में बहुत अच्छी चीज़ें आपके साथ हो सकती हैं, अच्छे अच्छे ऑफर्स आ सकते हैं, अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं। उनके लिए क्या आप तैयार हैं उन चीज़ों को हैंडल करने के लिए, इस पर विचार कीजिएगा। दिन आज का अच्छा दिख रहा है, बल्कि लाभ कुछ हो सकता है, पैसा आ सकता है। किसी पर विश्वास मत कीजिएगा। और आज जैसे मैंने कहा धैर्य रखिएगा, तो आज क्या हो सकता है कि अपनी ही गलती से अपना कुछ नुकसान करा सकते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अपनी मानसिक शारीरिक ऊर्जा को और अच्छा कीजिए, और वो तभी होगा जब आप अपने आप को थोड़ा रिलैक्सेशन देंगे। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई बुरा दिन नहीं है उसके लिए। यात्रा पे किसी जाना चाहते हैं अगर, तो उसके प्लानिंग कर सकते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा रहेगा। अगर आप कंसल्टेशन बेस्ड कुछ कार्य करते हैं, अगर आप एजुकेशन बेस्ड कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। बिजनेस, बहुत नए नए आइडियाज़ आएंगे, उनका उपयोग कीजिएगा। लव लाइफ, यहाँ पर बहुत ध्यान देना है। जजमेंटल कमेंट्स बिल्कुल मत दीजिएगा, वो बहुत नेगेटिव प्रभाव डालेगी। वैवाहिक जीवन अच्छा है, कोई प्रॉब्लम्स आ रही थी सॉल्व हो सकती हैं। स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन बहुत शुभ दिख रहा है। आ, कुछ कार्य आपके अपूर्ण थे वो पूर्ण हो सकते हैं। आ, सेहत के हिसाब से वाटर रिटेंशन, लिवर की प्रॉब्लम, पेट की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान बली है तो कहीं ना कहीं से लाभ तो प्राप्त होगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करके बजरंग बली को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका 7, कलर है आपका गोल्डन, भाग्य प्रतिशत 80%। तो ये था 4 अप्रैल का Rashifal. चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए। ओम।